हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ बिल्कुल स्वस्थ होगे, मस्त होगे और अपने घर में बिल्कुल खुश होगे। तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं रसगुल्ला। तो रसगुल्ला बनाने के लिए हमें घर पे कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं, बिल्कुल बाज़ार के जैसी। तो चलिए आज हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ दूध लिया है, चीनी लिया है और एक लिया है थोड़ा सा Vinegar. कटोरे में जैसा कि दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा, थोड़ा सा देखिए लिए हैं। तो दोस्तों चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ गैस पे दूध को रख दिया है। मैंने यहाँ एक litre दूध रख रखा है। आप जितना अमाउंट का बनाना चाहते हैं उस तरह से लें। मैंने यहाँ एक litre ही लिया है। तो दोस्तों इसे थोड़ा सा बॉईल कर लेते हैं, उबाल आने देते हैं। तो देखिए हमारा उबाल आ चुका है दूध में, तो काफ़ी अच्छे तरीके से आ चुका है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। तो अब हम इसे में क्या करेंगे ना, Vinegar डालेंगे, इसीलिए हमने Vinegar लिया था। तो इसमें Vinegar, अगर आपके पास Vinegar ना हो तो आप नींबू डाल सकते हैं, नींबू का रस। यहाँ पे मैंने Vinegar में थोड़ा सा पानी मिला दिया है और इसे चम्मच से थोड़ी थोड़ी दे के हम करेंगे ताकि अच्छे से ये हो सके। तो दोस्तों मैंने इसमें Vinegar काफ़ी अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। तो बस अब इसे हल्का सा चलाएंगे। बस हमारा दूध का जो है ना, जो दूध को करना रहता है, मतलब इसको क्या कहते हैं मैं भी भूल गई, बस दूध फूट जाता है ना, बस इससे हमें ये निकाल लेना है। तो हमारा दूध का दूध में हमने Vinegar डाल दिया है। तो बस इसे छान लेते हैं, इसके पानी को साइड कर देंगे। और ये काफ़ी अच्छे तरीके से कोई साफ़ सुथरा कपड़ा में इसे कर सकते हैं ताकि ये अच्छे तरीके से सारे पानी निकल जाए। तो मैंने यहाँ पे एक सूती का, आ, मतलब एक रुमाल का यूज़ किया है, हैंकी का। वो सूती वाला जो आता है ना, वो बड़ा हैंकी है, उसमें डाल दिया। उसमें मैं ये डाल दे रही हूँ ताकि सारे पानी नीचे आ जाए और इस ये सारे ऊपर रह जाए। तो दोस्तों इसी तरह से आप कर सकते हैं। और इसे थोड़ी सी ठंडा कर लें, क्योंकि गर्म आप ना छुएं वरना हाथ जल सकता है, इसलिए थोड़ा ठंडा कर लें। तो बस अब इसे थोड़ी देर तक हम ऐसे ही लटका के रखेंगे ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। और थोड़ा सा हाथों की मदद से इसे आ, मतलब टाइट टाइट से कर रहे ताकि ये पानी बिल्कुल अच्छे तरीके से निकल जाए। तो यहाँ पे थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देंगे, क्योंकि ये गर्म पानी था दोस्तों इसमें। तो इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी दे के फिर से हम इसे निचोड़ के एकदम बिल्कुल अच्छे तरीके से निचोड़ के इससे पानी निकाल देंगे ताकि ये पूरा सूखा हुआ रहे। जैसे कि आपको दिख रहा है, मैं आपको करके दिखा दे रही हूँ। तो मैंने सारे पानी इससे निकाल दिया है दोस्तों। तो चलिए अब हम और हम इसे एक काम कर सकते हैं, पानी निकालने के बाद अगर आपके किचन में कोई जगह हो तो वहाँ पे लटका के रख दे, सारा का सारा पानी नीचे गिर जाएगा। और मैंने ऐसा ही किया। देखिए दोस्तों मेरा काफ़ी अच्छे तरीके से पानी से निकल चुका है, बिल्कुल सूखा है, बिल्कुल ड्राई हो चुका है। तो अब हम इसे क्या करेंगे ना, हाथों की मदद से पूरा अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे तरीके से स्मूथ हो जाए। तो मैं यहाँ पे आपको करके दिखा दे रही हूँ, इसी तरीके से बनाए रसगुल्ला। काफ़ी सॉफ्ट, काफ़ी टेस्टी बनता है दोस्तों। आप बिल्कुल इसी तरह से ट्राई करें और अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहेगी। मैंने जैसे आपको यहाँ पे वीडियो दिखाया कि हाथों की आ, कौन से भाग से हमें इसे थोड़ा सा घिसना है, आप देख लिए होंगे। काफ़ी अच्छे तरीके से स्मूथ हो चुका है जैसा कि आपको दिख रहा होगा। यहाँ थोड़ा सा ऐड करेंगे Arrowroot. एक चम्मच मैंने यहाँ पे Arrowroot यूज़ किया है। इसे डालने के बाद इसे भी थोड़ी देर तक मिक्स कर देते हैं इसमें अच्छी तरह से। तो दोस्तों देखिए मैं यहाँ पे करके दिखा दे रही हूँ। अब इसे भी थोड़ी देर तक मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने मिक्स कर लिया है दोस्तों। यहाँ पे देख, जैसे कि आपको दिख रहा होगा ये बहुत ही स्मूथ हो चुका है हमारा रसगुल्ला, बिल्कुल स्पॉन्जी स्पॉन्जी बनेगा। तो दोस्तों अब इसका हम छोटे छोटा गोला कर लेते हैं बिल्कुल आ, गोल गोल टाइप्स में। तो इसे मैं हाथों की मदद से गोल गोल कर रही हूँ। तो जैसा मैं दिखा रही हूँ दोस्तों इसी तरह से करें। तो देखिए गोल गोल हो चुकी है ना। तो इसी तरीके से आप गोल गोल बना लें बिल्कुल लड्डू की तरह रसगुल्ला। तो दोस्तों इसी तरीके से हम सारे बना लेंगे। और चाह इसे थोड़ा थोड़ा सा हाथों की मदद से आप अगर चाहें तो आ, होता है ना रसगुल्ला थोड़ा चिपटा चिपटा का पेड़ा टाइप का बनाना, तो आप इसे हाथों की मदद से थोड़ा सा उस साइड उस साइज़ का भी बना सकते हैं, या फिर लंबा जैसे मैंने नारियल वाला लड्डू बनाया था उस तरीके से भी बना सकते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे रसगुल्ला का बना लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक कटोरा को रख दिया है गैस पे और उसमें मैंने डाला है चीनी। 250 ग्राम मैंने चीनी डाला है। उसमें हम डालेंगे एक litre पानी। पानी डालने के बाद हम बनाएंगे चाशनी, क्योंकि रसगुल्ला का सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ चाशनी ही है। चाशनी में ही तो जाएगा रसगुल्ला। तो दोस्तों हम यहाँ पे पहले चाशनी बना लेते हैं। जैसा कि आपको दिख रहा होगा मैं ये चाशनी बना रही हूँ। इसी तरीके से आप ये recipe को ज़रूर ट्राई करें। आपको recipe अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और दोस्तों इस तरह से आप कोई भी recipe को मेरी मैंने जितना भी डाला आप ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपको उसमें कोई भी recipe पसंद आए तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे लगे कि हाँ आपको मेरी recipe पसंद आ रही है। तो देखिए हमारा चीनी काफ़ी अच्छे तरीके से पानी में घुल चुका है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा बिल्कुल भी चीनी नहीं दिख रहा है ना, अच्छी तरह से ये घुल चुका है। तो हमारा चाशनी बिल्कुल बन गया है दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसमें जो रसगुल्ला हमने बना के रखा था उसे धीरे धीरे हम डाल देंगे। बिल्कुल आराम से डालें ताकि टूटे नहीं। और देखिए हमारा सारा रसगुल्ला ऊपर आ जा रहा है। तो मैंने इतना ही बनाया था दोस्तों, तो इतना ही है। तो बस इसे इसी तरह से थोड़ी देर तक होने देंगे। बिल्कुल low low to medium flame रखें, ज़्यादा हाई ना करें और थोड़ी देर के लिए ढक के रख दें ताकि ये अच्छे तरीके से पक सके। तो दोस्तों अब इसे छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए।
तो दोस्तों हमारा 10 से 15 मिनट हो चुका है। तो अब हम इसमें चेक करते हैं कि हमारा रसगुल्ला कितना, देखिए कित-, कितना बड़ा बड़ा हो चुका है। तो ये हो गया है हमारा रसगुल्ला, बिल्कुल बन के तैयार है दोस्तों। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा, मैं आपको दिखा दे रही हूँ। देखिए कितने अच्छे तरीके से सारे के सारे ऊपर आ गए हैं और हमारा रसगुल्ला बिल्कुल बनकर तैयार है। आपको मैं थोड़ा सा दिखाती हूँ कितना स्पॉन्जी है ये। देखिए देखिए बिल्कुल स्पॉन्जी बनेगा। इस तरह से ये recipe ज़रूर ट्राई करें, आपको भी ये रसगुल्ला काफ़ी पसंद आएगा, बिल्कुल बाज़ार के वाले टेस्ट आएंगे। तो ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आप recipe को ट्राई कर सकते हैं और मुझे कमेंट कर सकते हैं कि आपको मेरी recipe अच्छी लगी आ, या फिर आ, कोई और recipe चाहिए तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो ठीक है, अब इसे हम थोड़ी देर तक ठंडा होने देते हैं क्योंकि गर्म गर्म हम खाएंगे नहीं। तो बस ये थोड़ा देर ठंडा हो चुका है तो इसे हम एक कटोरे में निकाल लेते हैं। बस अब खाने वाली है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। और इन्जॉय कीजिए आप इस रसगुल्ले के साथ, खूब खाइए, स्वस्थ रहिए और मज़े कीजिए।